हेलो एवरीवान ललीदा बार्दोर किचन में आपका स्वागत है आज मैं बनाने जा रही हूँ जैक फ्रूट यानकी कठल की सबजी जो की बहुत ही टेस्टी बनती है तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं लेकिन इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे नहीं है तो प्लीज म तो यह देखें कठल की सबजी बनाने के लिए मैंने काफ कीजी लिया है कठल मैं इसे बजार से ही कटवा के लिए आए थी और अगर आप इसे घर में कटिंग करते हैं तो अपने हाथ में मस्टर्ड ऑइल लगाकर और फिर अपने मन पसंद साइज में इसकी कटिंग कर सकते यह देखे इसके लिए मैंने लिए हैं चार प्याज और उसको इस तरह से मैंने पीसिस में कट कर लिया है चार ही लिए मैंने छोटे साइस की टमाटर उन्हें मैंने इस तरह से प्यूरी बना लिया है और यह देखे मसालों में मैंने अद्रक और लसन को इस तरह से क्रश कर लि क्या है हींग एक तेजपत्ता और जीरा थोड़ी सी कसूरी में थी यह ओप्ष्णल है आप डालना चाहें तो डालें नहीं तो स्किप करते हैं नमक कर्की कैस्किक हां वस्कित और यदेची मेंने लाल बाहते हैं क्या करका है तो यह देखिए एक पैंड में मस्टर्ड ऑइल को गर्म कर लिया है और इस में अब हम अपने कठल को डीप फ्राइब करेंगे और इस टाइम मैं इसमें डालूंगी हल्का सा हल्दी और इसको अब हम अच्छे से बीप फ्राइब कर लेंगे बाकि हम मसालों के साथ इसे पकाएंगे तो चलिए इसे हम निकालेते हैं तो यह देखिए अब सी ओयल में से मैंने थोड़ा सा ओयल एक दूसरी कडाई में लिया है और इस टेंप डालेंगे हम इसमें तेज पत्ता और यह मसाले जीरा इनको अब हम भूर लेंगे इसी टाइम टाल देंगे इसमें हम हींग और यह कटे हुए प्याज और प्याज को हम अच्छे से पिंक होने तक पका लेंगे इसी टाइम इसमें हम डाल देंगे यह लाज सुखी मिर्च और अद्रक और लस्ट इनको भी हम प्याज के साथ ही बूल लेंगे तो यह देखें प्याज भी हमारा बून चुका है और इस टाइम अब हम डालेंगे टमाटर इसी के साथ साथ इसमें जाएगा नमक हल्दी कश्मीरी लाल मिर्च धरिया पाउदर और अब हम इसको अच्छे से बुन लेंगे हल्का सजाएवे इसमें पानी ताकि मसाले अच्छे से बुन जाएं और इसको हम ढखके पका लेंगे मसाला अच्छे से बुन चुका है और मसालों ने तेड भी लीज कर दिया है तो इसको मैं कुछ चकिन के लिए और भूनू भी ऐसे ही बिना डखे तो इस ताइम जाएगा इसमें कसूरी मेती और इसको भी लेंगे इसके साथ तो मसाला तयार है हमारा और अब जाएगा इसके अंदर हमारा प्राइ किया हुआ कठल और इसको अब हम मसालों के साथ अच्छे से मिला लेंगे अब जाएगा इसमें थोड़ा सा पानी मिल्कुल हलका सा बहुत ज्यादा नहीं डालना हमें क्योंको सुखी सब्जी बना रहे हैं तो हलका सा पानी डालने से जो मसाली है वह कठल के साथ अच्छे से लिपड़ जाएंगे और अब हमें इसे ढख के पकाना है सॉफ्ट हो रहा है तो यह देखे हमारी सब्जी बनके तयार है और इस ताइम अब हम इसमें डाल देते हैं यह गर्म मसाला और हरा दली इसको कर लेते हैं मिक्स और इसमें से अब हम यह तेज पता निकाल देंगे तो चलिए अब इससे साथ कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंट्स हमारी कठल की सब्जी बनके तयार है आप इससे अपनी मन पसंद रोटी पूड़ी प्रांठा इसके साथ खा सकते हैं तो चलिए इसके साथ साथ अगर आप मेरी चैनल पे नई हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेरो सब्सक्राइब जूर कर दीजिए और बल आइकन को भी हिट कीजिए ताकि मेरी नई वीडियो की नॉटिफिकेशन आप तक पहुंसती रहे और इसके साथ साथ कमेंट में बताईए क आपको मेरी रेस्पीस कैसी लगती है तो चले फ्रेंट मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बबाई